और दा डिजाइन ऐसले स्टेप हमारा सेकेंड इस्टैब ऑएगा चुजिंग फंक्षन हमें टारगेट फंच्टिं को कैंसे चूज करना है किसी भी अगर हम लर्म इस्टैब को डिजाइन कर रहें तो उसके टाइम पर हम सारा second step is called choosing the target function उसके लिए हम देखेंगे कैसे हम target function को achieve करेंगे target function क्या है कैसे इसको हम achieve करेंगे इस चीज को हम देखने वाले हैं इससे पहले हम step देख चुके हैं जिसके अंदर हम देखा कि training experience choosing the training experience अब training experience तो उससे हम पता चलगे training experience में कि हमारा जो checkers problem है हमारा जो भी learning system है उसकी क्या-क्या legal move हो सकती है मतलब क्या-क्या possibility हो सकती है हमारे इस game के recording हम देख रहे हैं क्या-क्या हमारे पास legal move हो सकती है लेकिन यहां पर हमारा रहेगा टार्गेट फंक्शन जूस करना कि मतलब कि exact type of knowledge हमारा फोकुस रहेगा exact type of knowledge to be learn कि हमारा exact type of knowledge हमें learn करनी है जिसकी वेज़े से क्या होगा जिसकी helps हम क्या करेंगे गेम को जीट सकते हैं यह हमारा final आता है इसका जो objective है to find the unknown target function के बारे हमें कुछ नहीं पता है कि हमें देखना है what type of knowledge to be learn will be learn and how this will use by performance system हमें किस टाइप की knowledge को learn करना है क्या है वो और उसको performance system के द्वारा कैसे हमने यूज कराना है कैसे उसको यूज करेगा हमने यहाँ पर देखा कि इससे पहले देखा कि हमारे पास multiple type की legal move है क्या है यह मैंने इसके लिए बात की इसके लिए मेरे पास ही स्य थो लेकिन आते है कौंसा अगा जो हमारे टार्गि फंक्शन होगा चूस पॉसिबल मूब हो ऑनमें क्या हमारे बहस्ट को छूजर करेगा choose the best option from among available valid option जो जो हमारे पास valid option है उसमें क्या best option कौन सा है और किस type के हमने इसके sequencing के लिए best strategy हम प्लान करेंगे make a best strategy for sequencing तर्गेट फंक्शन जो हमारे क्या है exact type की जो knowledge है उसको learn करेंगे from training experience इससे पहले training experience में हमने देखा था कि किस टैप से हमने इसको learn किया था लेकिन यहां पर जो training experience वो भी हमारे दो टैप की है तो डिरेक्ट टर्न एक्सपिरेंस है और डिरेक्ट टर्न एक्सपिरेंस है तो इसकी हल से क्या करेंगे जो हमारे training experience होगा choose the best move from among the legal move initially it unknown नहीं पता है कौन से हमारे best move है जो हमारे पास available of move है उनके भी से हमें निकालेंगे कि हमारी कौन सी best move होगी based on the training experience तो अगर हमने direct experience की बात करेंगे तो direct experience के time पह है need to find the target function यहां पर मतलब गेम को जीतने के लिए जो हमारी चूज मूव फंक्शन रहेगा वो हमारा रहेगा जैसे हमने एक चूज मूव फंक्शन ले लिए जिसकी हले फंक्शन के तुरू में क्या करना है गेम को जीतना है हम इतनी वेल्यू लेकिया जो भी हमारा बोर्ड इस्टेट होगा उसके तुरू हमने देखा आया कि हमारे पास जो प्रोवाइड अबलेबल मूब हैं उन्हें के हमारी repeat के वह प्रमने क्या अपना क्वाइब किया है जस्के हमारा जो आउट्पुत हो इसके बश्कामने मनले कि हां पर हमारे जो function काम क्राहों है यह उसमूउव function कुस्सलित में डानीडक ़्हुच्तfight के ऐडियत कि हमारे पास जो मूव हैर इसमें एक क्वेश manufacturing देख है향 हम Armed हमने यह देखा है डारेट टरनिंस तो अगर यह पर चलेंगे तो हम इस पर चलेंगे मतला है उस पहम होगी हो सकते हैं delete learning experience हमें पता है हमें नहीं पता कि यह best मोब है या यह पता कब चलाएगा जब हम गेम को कर देंगे तब हम उस चीज को पता चलाएगा तो इंडारेट experience के टाइम में क्या है यह difficult है इस टाइप को लर्न करना इसके वैसे हम यह पर यूज करते हैं एक कि इसमें देखते हैं कि आप टार्गेट व्शन सक्सीफिल हमारा काम क्या है बेस्ट मोग को सब्सक्राइब करना लेकिन सब्सक्राइब करेंगे कैसे हमारे इंडारेक्ट experience पर हम देखने बाले है कि target function को जिसको हम ने का बोला है evolution function बोला है तो इसकी जो value है जिसको हमने B set denote किया है ठीक है particular word state पर है ठीक है value हमारी क्या रहेगी हमारी training value जो value है target function की वो क्या रहेगी उसको हम देखेंगे हम पहली condition देखते हैं कि अगर हमारी बी हमारा final state है ठीक है वी हमारा final word state है मतलब जो बी हमारा final word state है उसके बाद में पता जला है कि that is bone ठीक है हमारा game जीच जाते हैं तो हमारी उसकी value रहेगी वी बोल्ड इस्टेट की that is 100 और अगर अगर बी हमारा final state है और उसकी वैसे क्या हो रहे हम गेम को loss कर रहे है तो इसकी value रहेगी हमारी minus 100 और अगर हमारी बी जो है final word state है और उसकी उसमें क्या होता है final result है हमारा that is drone गेम हमारा draw हो जाता है तो हमारी जो बोल्ड इस्टेट की value हो रहेगी that is zero हमारी तीन condition आगे हमारी आगे हमारी कि हमने final body state माना है अगर उसकी वैसे हम गेम जीच जाते हैं तो हमारी value 100 है हार जाते हैं तो minus 100 है अगर draw हो जाता है तो zero है लेकिन condition हमारी यह नहीं कि जरूर नहीं कि वो बी जो हमारी रहो है यहाड है final body state हो ही हो सकता है जो बी हमने करने के बाद में उसके बाद में भी Final State है मतलब भी क्या है एक intermediate state है हमने इसमे माल लिया कि B not a final state B को हममने माल लिया कि भी हमारी कुई final state नहीं है हमारी value कै रहे Child Greg तो उसको हम देखेंगे तो भी हमने माल लेगी वीज़दा बैस्ट फाइनल वोड इस्टेट डैट कें अचीव स्टार्टिंग फ्रॉम भी हमने देखा कि कोई हमारा बी इंट्रमेडियर स्टेट उसको मानके चल रहे हैं कि इसके बाद में हमारा कि गरने तक जो हमारी यूरिय। रहे हैं और इसके उस यह वैघ भुण पर हमारा को सब्सक्राइब्य की यहां पर हमारे कि आप il इस चीज्यान के होगा सकते होगा तो यहां पर ले殖े Hasta तो ideal target function को discover करना हमारे difficult problem रहेगी हमारी यहां पर इसके लिए हम क्या करते हैं जो learning algorithm में उसमें हम accept कर लेते हैं accept करने की कोसिस करेंगी कि जो भी हमारी target function value रहेगी उसके आसपार मतलग कुछ ना कुछ approximation रहे उसके आसपार कुछ ना कुछ उसके approximation रहे हमने माल लिया कि हमारी जो value है जो game को जिताने के लिए जरूर नहीं कि हम उसी target function को achieve कर पा रहे हैं क्योंकि हमें नहीं पता है वो ideal target function माल के चले हैं लेकि आइडियल को हम ऐसे नहीं कि directly achieve कर लेंगे तो उसके लिए हम उसको देखेंगे को उसके approximate हम ऐसी value को find कर दें जिससे हमारे game की जितने की possibility increase हो जाएगी यह तीन condition थी लेकिन अगर तीन condition नहीं होता हम क्या करेंगे तो हमारा जरूर नहीं है कि हमारी final state हो और final state नहीं है वो intermediate state मतलब उसके बाद में कोई नहीं स्टेट रहेगी तो हम आपर लेके चलते हैं कि आइडिल टार्गेट फंक्शन कि हमारी एक approximation हमारा function approximation मिल जाएगा जिसकी बहुत से क्या होगी हमारी best possibility रहेगी कि हम गेम को जीज सकते हैं यह था हमारा second step वो डिजाइन इंगे लर्निंग सिस्टम हमारा थर्ड़ स्टेप आता है चूजिंग रिप्रेजेंटेशन फो टार्गेट फंक्शन टार्गेट फंक्शन के लिए हमें रिप्रेजेंटेशन चूज करना है यहां पर हम कि जो भी लीनियर फंक्शन छी देखते हैं इससे पहले यहां टार्गेट फंक्शन अची कम देख चुके है सबसे पहले हमने टार्निंग एक्सपरीयंस देखा था टार्गेट रेक्स घूसको तरह करना है ताकि भो हर सिचुईशन में में उसको काम करबाना है उस उस मूब में कहा जो best मूब होगा उसको हमने चूज किया अब यहां पर हम third step देखेंगे for design a learning system में choosing a representation for target function तो यहां पर जो target knowledge है उसको कैसे represent करेंगे हम कि कैसे हम हमने representation चूज करना है तो यहां पर हम algorithm देखने पड़ेगी choose a representation that algorithm used to describe the function that it will learn तो यहां पर target function को जो भी learn किया है तो यह possible नहीं कि learning में जो हमारा target function है achieve हो जो हमने learn किया है तो उस time man में देखा था कि जो target function नहीं अच्चीव किया था तो जरूर नहीं है कि target function achieve हो possibility नहीं है तो यह भी हो सकता है कि वह expect primera possible ना हो एलाव दप्रोप्रोटीमेशन एक सीबसेंट पॉसिबल तो फिरेगे तो जो भी हमारे एक्सप्रेसे रिपर ने सिर्फ में लेके आना है जो भी हमारे पर प्रोग्रम बने और प्रोग्रम रिग्वाईर के इस पर हम देखेंगे कि क्या हमारा पैस्ट टार्गेट फंक्शन को हम रिप्रिप्रिजेंट करा सकते हैं जो हमारा एक्रॉक्षीमेट हो कि आईल टार्गेट फंक्शन के आसपास हो हमारा हमार इसके लिए हम क्या करते हैं असी लर्निंग अल्गोरितम है complete list of all permitted उसमें जो सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर इसको हम युज कराने के लिए और देखेंगे उसका है तो हमारे पास तार्गेट जो भी हमारा टारगेट रहेगा उसको हम देखेंगे तो उसी का है कि जिस target को हमने choose किया है जिस move को हमने choose किया है with help of next move function तो उसके तुरू हमारे success rate improve होना चाहिए हमारी possibility हो कि उसके according या उसके help से क्या होगा हम game को win कर सकते है game को जीज सकते हैं तो function को हम क्या कर सकते है b cap से calculate करते है तो we calculate the linear combination of falling body state तो हमारे यह बोर्ड हमारे यहाँ पर है यहाँ पर यह जो हमारे red king है कुछ हमारे black king है और इसके अलावा हमारे ब्लेक और white हमारे पूरे इसके अंदर अबलेबल है यह 8y8 का हमारा क्या है चेकर्स गेम हम सबसे पहले दिखते हैं कि हमारे पास जो बोर्ड इस्टेट अबले मतलब जो हमारे फाइनल बोर्ड इस्टेट है जो हमारे वोड इस्टेट है तो उसमें पहले देखेंगे एक्स बन उसमें हमारा आएगा number of black pieces on black board V कितने हमारे number of black pieces उस state पर अबलेबल है अगले हम इसमें देखेंगे number of red king available है एक्स-फाइब में हमारा आएगा number of red faces threatened by black मतलब कितने number of red faces ऐसे हैं जेने क्या है threat है black से मतलब माल लो कि हमारी condition यह हो सकती है यहां पर माल लेकि red यहां पर है हमारा इसको भी हो सकता है इस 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 अभी हो सकता है किसी इस साइड हो सकता है और एक्स-पस हमारा आएगा number of black face threatened by red यह हमारे दौनों है जिनको एक दूसरे से हमारे खत्रा है इसको हम देखेंगे बीकैप जो भी हम वैल्यू निकालेंगे टार्गेट वैल्यू तो जो हमारे बेट है उस बेट के अकॉर्डिंग हम टार्गेट वैल्यू हम फाइंड करेंगे जो भी हमारे टार्गेट वैल्यू रहेगी यहां पर यह जो हमारे बेट हैं यह जो भी हमारे पास अलग-लग जो बोड फीचर अब लेबल है उनकी जो जी इंपोरणेंट से रहेगी उसके अकॉरडिंग ये बेट हमारे असाइन होते हैं इसके लिए माल लिए कि जैसे हमने देखा कि हमारे पास इसमें देखते हैं हम यह जैसे हमने देखा कि हां पर नमबर आप रेड पीस यो है वो क्या हो गए हमारे जीरो ने कि कहा हो बूस्प नेबतों हमारे ब्लेक पीस खत्म होते हैं यह भी नबर जीरो जाएगा और जब हमाररे red piece हमारे 0 है तो इसके बाद में threaten by black तो red face जिब है ही नहीं तो red face को black से खत्रा भी नहीं होगा और जब red face ही नहीं तो black को भी red से कोई खत्रा नहीं होगा तो यह भी value हमारी दोनों क्या होंगी 0 हो जाएंगे तो इसके according क्या find करेंगे हम अपनी training value find करेंगे कि जो हमारी training value रहेगी मतलब जो हमारी estimate जो value रहेगी तो उसके दुर हमें यह मिल जाएगी और बी training value अब हमारी possibility है उस game को जीतने की